नमस्कार प्रिय दर्शकों, स्वागत करते हैं आपका हमारे चैनल Gunjan Astro में। तो दोस्तों, आज की इस video में हम बात करेंगे हथेली में बनने वाले कुछ ऐसे चिन्हों के बारे में जो बताते हैं कि व्यक्ति को jivansathi kaisa milega, उसका कैसा स्वभाव होगा, दिखने में कैसा होगा। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए video को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले हम बता दें कि स्त्री अपने बाहिने हाथ को देखे और पुरुष अपने दाहिने हाथ को देखे। लेकिन यदि स्त्रियाँ अपने पैरों पर स्टैंड है, बाहर जाकर काम करती है, तो वे भी अपने दाहिने हाथ को देख सकती हैं। तो दोस्तों, हम बात करेंगे सबसे पहले बनने वाले चिन्ह के बारे में। तो ये रही आपकी तर्जनी उंगली के नीचे वाला गुरु पर्वत। तो यदि हथेली में आपकी ये हृदय रेखा गुरु पर्वत तक पहुंच जाती है कुछ इस प्रकार से, तो ऐसे व्यक्ति के जीवन साथी के साथ काफ़ी अटैचमेंट देखने को मिलती है। इनका अपने जीवन साथी के साथ गहरा लगाव होता है। और इतना ही नहीं, जीवन साथी मतलब कि दोनों के बीच में ही एक दूसरे को समझने की प्रकृति पाई जाती है, क्योंकि हृदय रेखा व्यक्ति की भावनाओं को दर्शाती है और इसीलिए गुरु पर्वत तक पहुंचकर ये दर्शाता है कि व्यक्ति का हृदय काफ़ी बड़ा है और ये लोग सामने वाले की भावनाओं को आसानी से समझ सकते हैं, क्योंकि ये अपने आप को उस व्यक्ति के स्थान पर रख कर देखते हैं, जिस प्रकार ये सामने वाले की भावनाओं को भी आसानी से समझ जाते हैं। यही कारण है कि इनका अपने जीवन साथी के साथ भी गहरा तालमेल बैठता है, जिस कारण इनका जीवन साथी इनको ज़्यादा पसंद करता है। अब हम बात करेंगे दूसरे चिन्ह के बारे में। अब ये रहा व्यक्ति की हथेली में उसका चंद्र पर्वत। तो यदि चंद्र पर्वत से एक रेखा निकलकर कुछ इस प्रकार से निकल रही हो तो ये भी एक काफ़ी अच्छा चिन्ह है, क्योंकि ऐसे लोगों को अपनी शादी के बाद अपने पार्टनर से काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिलता है और इन लोगों को एक सुंदर पति भी प्राप्त होता है या फिर पत्नी प्राप्त होती है। इनका जीवन साथी इनके मामले में काफ़ी इनको सपोर्ट करता है, जिस कारण से इनके बीच काफ़ी अच्छा तालमेल भी बैठता है। अब तीसरा ये, यदि व्यक्ति के हाथ में शुक्र पर्वत पर एक मछली का चिन्ह बन जाए इस प्रकार से, तो उन्हें भी एक अमीर life partner मिलता है और साथ ही उनके जीवन साथी का जो स्वभाव होता है, नेचर होता है, वो भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। इतना ही नहीं, वहीं शादी के बाद भी ऐसे लोगों का भाग्य ज़्यादा चमकता है। साथ ही ऐसी रेखाओं वाले लोग अपने जीवन साथी का भी खूब ख्याल रखते हैं। बाकी शादी के बाद पैसों के मामले में भी यह एक अच्छा संकेत है। चौथा चिन्ह, अब इसके लिए पुरुष अपने दाहिने हाथ को देखें। अब यदि पुरुष के दाहिने हाथ में एक रेखा है और उसके बाहिने हाथ में एक से ज़्यादा रेखा हो, दो या तीन, तो जितना आपने सोचा भी नहीं होता उससे भी ज़्यादा ऐसे लोगों को जीवन साथी प्राप्त होता है। मतलब कि इनका ध्यान रखने वाला, इनकी केयर करने वाला, इनका साथ देने वाला, सारी बातों को मानने वाला और कदम इनके साथ कदम मिलाकर चलने वाला, और साथ ही इनको काफ़ी सपोर्ट भी मिलता है अपने जीवन साथी की ओर से।
दोनों में प्यार भी बना रहता है। अब यदि किसी लड़की के हाथ में ही ऐसा अपोजिट चिन्ह हो, जैसा कि उसके दाहिने हाथ में एक से ज़्यादा रेखा और उसके बाहिने हाथ में केवल एक रेखा, तो उसको भी एक सुंदर पति, केयरिंग, लविंग और हर तरह का सुख सुविधा देने वाला मिलता है। साथ ही इनके पति में कोई भी झूठ फरेब भी नहीं होता। अब पांचवा चिन्ह जैसा कि बुध पर्वत पर पाई जाती है विवाह रेखा, और ये रहा आपका अनामिका उंगली के नीचे वाला सूर्य पर्वत। तो यदि आपकी विवाह रेखा सूर्य पर्वत की ओर चली जाती है सूर्य पर्वत तक, तो ऐसे व्यक्तियों को जो एक समृद्ध संपन्न परिवार से जीवन साथी प्राप्त होता है। इनके समाज में, इनके जीवन साथी का समाज में काफ़ी मान सम्मान होता है। साथ ही ऐसे लोगों का जीवन साथी भी काफ़ी धनवान और गुणी होता है। छठा चिन्ह, अब यदि हृदय रेखा से एक शाखा निकलकर गुरु पर्वत और शनि पर्वत के बीच तक चली जाए कुछ इस तरह से, तो यह भी दर्शाता है कि ऐसे लोगों को अपने जीवन साथी और ससुराल वालों की तरफ से काफ़ी प्यार मिलता है, संतुष्टि मिलती है, खूब सहयोग भी मिलता है। बाकी ऐसे लोगों की जो दाम्पत्य जीवन होता है उसमें भी काफ़ी बराबरी देखने को मिलती है। इन व्यक्तियों को एक सफल दाम्पत्य जीवन प्राप्त होता है। सातवां चिन्ह, यदि आपकी हृदय रेखा से आगे चलकर सिरे में त्रिशूल की आकृति बन जाए कुछ इस प्रकार से, तो यह तो आपके वैसे तो तीन बिहेवियर को तो दर्शाता है, लेकिन जैसे कि इसमें से एक रेखा मंगल क्षेत्र की ओर जा रही है तो ये आपके जीवन साथी में ज़्यादा गुस्से को दर्शाता है। साथ ही आपका जीवन साथी भी छोटी-छोटी बात पर इरिटेट हो जाता है, जिस कारण से आप दोनों में वाद विवाद भी हो सकते हैं। तो दोस्तों ये तो थे हथेली में कुछ सात ऐसे चिन्ह जो बताते हैं कि आपकी जीवन साथी का स्वभाव कैसा होगा। तो video पसंद आई तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।